ये वीडियो से काफी लोगों का फाइदा होने वाला है, कौनसा पाइदा? भई पानी सेप करने वाला फाइदा यहाँ पर देख लिए काफी बड़ा वाला गिजर लगा है और गिजर का कनेक्सेन भी हो चुका है लेकिन यहाँ पर हम return line का connection करेंगे कौन सा ये देख लिए ये है hot water return का motor इसे हम fit करेंगे और इसमें काफी ज़्यादा पानी से बोता है और ये वाला जो आप pump देख रहे हो ये pressure pump है अब ये return line का motor है इस motor में किस तरीके से पानी safe होगा वो सब बताते है चलिए इसे हम पहले fitting जो करेंगे वो भी देखें क्योंकि इसका fitting करने का तरीका बहुत अलग है वो समझना जरूर ये है हम explain भी करेंगे और साथ में fitting का video भी दिखाएंगे ताकि आपको अच्छे से समझ माए और आप भी पानी इस तरीके से safe कर सको अब हम fit कर लेते हैं यह है एक इंच का CPVC brass M.A.V.T इस सब में हम table on tip लगा रहे है और यह जो CPVC solvent cement लगा रहा हूँ यह आप लगा सकते हो नहीं भी सकते हो लेकिन हाँ हलका सा CPVC solvent cement देने से leakage का chance से बहुत कम हो जाता है जो table on tip से अल्रेड़ी कम हो जाता है लेकिन CPVC solvent देंगे तो आप और भी ज्यादा लिकेस से बस सकते हो यह चीज का धियान रखिएगा दे सकते हो या नहीं दे सकते हो वो आपकी मर्जी है लेकिन है तो दे दिजिए बहुत फायदा में रहेंगे अब हमारा मोटर जो है वो फीट हो चुका है इसे हम पूरा complete कर चुके है इसे हम लगाएंगे यहीं पर pressure pump के 5 जूम है ठीक है इस मोटर का नाम भहुत लग बोलते है water circulation pump मतलब return करता है पानी को यह जो आप line देख रहे हो ना हमारा यह हमारा thunder वाला line है जो गीजर में जाके connection हुआ है ठीक है तो गीजर वाला जो line है इसमें connection है इसमें हम cutting करेंगे गरम वाला line जो है गरम वाला में cut नहीं करना है outlet में inlet में आपको cut करना है और यहाँ पर T मारना है ठीक है आप ज़रा इस line को देखें इधर इस तरीके से देखकर आपको कुछ समझ में आएगा किस तरीके से connection होगा नहीं आएगा ना तो वीडियो पूर देखते ही आपको सबकुस समझ में आ जाएगा किस तरीके से connection होने वाला है और एक चीछ है यहाँ पर आप टी जो मार रहे हो ना यहाँ पर नहीं मार के भी आप दूसरे जगह में भी connection कर सकते हो वो चीज भी बताऊंगा और अगर आप चैनल में नए हो तो सर जी चैनल को सब्सक्राइब करके बेले करें प्रेस कर लिजिए और वीडियो अच्छे देख लिजिए टी की ऊपर एक एनर भी लागा रहा हूं यह एनर भी यहाँ पर देना जरूरी है किस तरीके से एरो दिया हूं वह भी देख लिजिए ठीक है यह सब चीज ध्यान दिजिएगा क्योंकि सभी explain तो करूंगा अभी बाद में लेकिन यह सब fitting करते वक्त भी ध् कर दिया हूं और यह वाला लाइन जो connection कहा हो रहा है हमारा मोटर का inlet वाला लाइन में connection होने वाला है इस तरीके से यहाँ पर इस point फूटा रहेगा और यह जो आप देख रहे हो यह है एक एनर भी यह है horizontal एनर भी जिसे हम switch check bulb कहते है इसका हम किस तरीके से अप्योग करेंग जहां horizontal मतलब आड़ा में रहता है इस एनर भी की use करेंगे जैसे कि देख लिए यह है arrow तो यह हमारा उस side रहेगा और इस तरीके से हम यहाँ पर इसे fitting कर लेंगे तो outlet में भी जो है आपका एक एनर भी जरूरी है मोटर का एनर भी का angle देख लिए कि side है arrow उस side पानी जाएग इस मोटर का outlet से होकर अब हम इस outlet को connection कर लेते हैं जहां पर union देना बहुत जरूरी है और एक चीछ है अगर आप फेजुक में देख रहे हो तो YouTube में भी जाकर देखिए वहाँ पर अलग तरीके से समझाओंगा अगर आप YouTube में देख रहे हो तो फेजुक पर भी जाकर देखि अब मेरा रिटान लाइन का outlet connection पुरा complete हो चुका है अब inlet connection भी जो है थोड़ा सा बाकिया है इसे हम जटपट complete कर लेते हैं और आप लोग भी हमारी तरह वीडियो को जटपट लाइक और चनल को subscribe करिए और फेजुक पेच में देख रहे हो तो फेजुक को follow करिए और वीडि अगेरा सब है भलप है बहुत सारा चीज है बहुत सारा चीज बताऊंगा यहां पर देख लिजी यह sensor है टाइमर इसका जो है जब फिटिंग होगा इसका एक दूसरा वीडियो बनेगा मतलब पंप के साथ सबी चीज explain करूंगा यहां पर जो है hot water return line का connection जो हुआ है उसका explain करता हूँ अब ही ठीक है इस पंप का नाम क्या है horizontal multi-stage centrifugal pump ठीक है यहां पर देख लिजी एक NRB है ऐसे समझाओंगा तो नहीं समझ मेंगा शुरुवात से शुरू करते है कहां से यहां पर जिदर जो है आपका inlet मतलब जो गिजार का inlet होता है थंड़ा पानी ठीक है थंड़ जो जाता है नल से कहां आता है काफी दिर जब नल यूज नहीं करते हो तो यह पानी क्या है थंड़ा हो जाता है वो थंड़ा पानी को क्या करेगा यहां से खीचेगा किस तरीके से आप कंसिल पीटिंग का वीडियो देखे हो किस तरीके से होट वाट वाटर लाइन वहां connection किया सेम उस तरीके से कनेक्शन करके इसमें यहां से यहां से यह अब यहाँ पर यह क्या दिया हूं एक पऊने का बने इस कमार कर इसार में नट रहता है इसनेकर लगा देना पड़ेगा और सुलिया को लगा देना पड़ेगां यह जो आपका कहां जाएगा यह आपका थंडा का लाइन है जो आपका टेंक से आया है गिजार का इनलेट में तो यहाँ पर आप दे सकते हो या फिर आप टेंक में भी डाल सकते हो लेकिन यहाँ पर देंगे वो भी चल जाएगा और टेंक में भी डालेंगे वो भी चल जाएगा ठीक है इस यहां एक दिया हूँ यह दो की दिया हो एक दीखता हो न आपका टमपरेचार का तो यहां पर यह पाणी ऊपर ना जाहें इसके लिए हैं यहां देख लिए गृण दिया हूँ जिसका नाम है मल्ति चेख भाल फिक है आप यह जो है बान रिखता है यह NRB में यहां क्यों लिया आउटलेट में यह इसलिए दिया यह वाला जो लाइन है आपका थंडा वाला लाइन थंडा वाला का लाइन जो है पानी का प्रेसर जब चलेगा गिजर चलेगा तो यह वाला लाइन जो है आपका यहां प्रेसर उल्टा देगा आप उल्टा देगा तो NRB जो है पानी रोकेगा आपका मोटर में उल्टा नहीं आने देगा मोटर को बीगड़न नहीं देगा तो आपको यहाँ एक NRB जरूरी है और यह जो है यहाँ पर एक NRB जरूरी है ये दोनों NRB आपको जरूरी जरूरी है और ये NRB किसलिए है ये इसलिए है क्योंकि गीजार काफी दिन पहले लग चुका है दो बार लग चुका एक टेंपुरारी लगा था ताकि घर वाले यूच कर रहे थे फिर दूसरे बार लगा दिया परफेक्ट हो गया फिर से होट व वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुन न भूलिए फिर में लिए हुए सब्सक्राइब आप लोग के साथ आप लोग के पास की सिल्सरत के साथ तब तक लिए बाय बाय जाहे हैं